रिक्रूटमेंट में काफ़ी अच्छी भर्ती है। जी हाँ, अगर आप भारत के स्टूडेंट हैं और करना चाहते हैं नौकरी तो ये वीडियो जरूर देखिएगा। आईटीआई से लेके दसवीं, दसवीं से लेके ग्रेजुएशन तक की qualification है तो आप यहाँ पे 20 से इक्कीस हजार रुपये हर महीने कमा सकते हैं। जी हाँ, मैं फाइनली बात करूँ तो यहाँ पे आईटीआई वाले विद्यार्थियों के लिए एक नई रिक्रूटमेंट जारी हुई है। दसवीं बारहवीं के साथ अगर पास आउट है तो आप इसमें लगा सकते हैं। मिश्र धातु निगम लिमिटेड के अंदर ये ऑफिशियली विज्ञापन है। इसकी आवेदन प्रक्रिया बड़ी जल्दी शुरू होने वाली है और आवेदन के बारे में भी अपन बात करेंगे। रिक्रूटमेंट की बात करें तो यहाँ पे देखिएगा ये पोस्टें दे रखी हैं और एक ए एक ग्यारह दो हजार तेईस से इसकी एप्लीकेशन प्रक्रिया शुरू होने वाली है। जी हाँ, अगर आप तैयारी कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं तो ये जरूर दिखेगा। मैं इसके दोनों अलग-अलग वैकेंसीज की बात करूंगा। कई लोग सोच रहे हैं कि ग-, अ, हमारे पास बीई बीटेक या डिप्लोमा है तीन साल का, तो क्या हम भी लगा सकते हैं? तो उनके लिए भी यहाँ पे ग्यारह, अ, दस नवंबर दो हज़ार तेईस से एक विज्ञापन जारी हुआ है, वो भी आप लोग देख सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं अभी उस विज्ञापन की बात करूंगा जिनके पास आईटीआई की qualification है और जो आईटीआई पास आउट हैं उनके लिए। यहाँ पे देखिएगा M I D H I N के अनुसार, यानी कि मिनी रतन कंपनी है और ये भारत की काफी अच्छी मिश्र धातु निगम लिमिटेड कंपनी है। ये हैदराबाद में होगी आप लोगों की जॉब लोकेशन, संस्था इसकी हैदराबाद में है। और यहाँ पे जो ज्वाइनिंग ऑपरेटर ट्रेनर की वैकेंसीज हैं, इसमें वेल्डर्स की वैकेंसीज हैं, इलेक्ट्रिकल्स की हैं, इसमें मैकेनिकल्स की वैकेंसीज हैं। तो इस तरीके से आप लोगों की वैकेंसीज पोस्ट कोड दे, दे रखी है। अब इसमें आपको बता दें कि सैलरी बीस हज़ार से इक्कीस हज़ार तक या इससे अधिक भी हो सकती है। पोस्टों की संख्या की बात करें या फिर एज की बात करें तो वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं और फीडर ट्रेड से पास आउट हैं तो आपके लिए छह पोस्टें दे रखी है, जबकि अगर आप E W S, O B C, S C, S T categories के हैं तो उनके लिए भी यहाँ पे अलग अलग पोस्टें निर्धारित कर रखी है। तो आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे वो आप यहाँ पे जरूर देखिएगा और फिर उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे अप्लाई कीजिएगा। I hope ये सारी चीजें आप लोग समझेंगे और जब जाके आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे। तो गाइज एक छोटी सी अपडेट है qualification वाले विद्यार्थियों के लिए। अगर आपके पास इनमें से कोई भी एक चीज है तो आप इसमें लगा सकते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा फीडर जीओटी की पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो फीडर के लिए एस यानी कि दसवीं आईटीआई होना जरूरी है एनसी का। इसी दौरान अगर बात करें अपन जो यहाँ पे वेल्डर्स की या फिर इलेक्ट्रिकल के, ज्यादातर सभी में जो आईटीआई की qualification निर्धारित कर रखी है। जबकि अपन बात करें यहाँ से जो डिप्लोमा वाले विद्यार्थियों के लिए सिक्सटी परसेंट पास आउट है। आईटीआई वाले विद्यार्थियों के लिए किसी प्रकार का कोई परसेंटेज निर्धारित नहीं कर रखा जिससे आप करना चाहेंगे कि इतना परसेंट होना जरूरी है जब भी अप्लाई कर, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसमें सिलेक्शन प्रोसेसर के लिए रिटन टेस्ट आप लोगों को देना होगा। यहाँ पे देखिएगा रिटन टेस्ट के लिए आप लोगों की ये हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा, जिसमें पंद्रह क्वेश्चंस अपने जो ट्रेड हैं उससे संबंधित होगा। पास और फेल का इसमें डिसाइड डिसीजन होगा और सौ मार्क्स का होगा। नेगेटिव मार्किंग इसमें होगी। नब्बे नब्बे मिनट का आप लोगों को टाइमिंग दिया जाएगा। एक क्वेश्चन टू दो मार्क का होगा। इस तरीके से अपन बात करें इसकी जो एज के बारे में तो 18 दस 2023 से स्टार्ट होना या फिर इसके आसपास का होना जरूरी है। 30 साल तक इसमें लगा सकते हैं, 18 से तीस वर्ष तक का युवक इसमें आराम से फॉर्म भर सकता है। अब रही बात एप्लीकेशन के बारे में, तो एप्लीकेशन फीस की इसमें बात करें तो वो भी अपन यहाँ पे देख सकते हैं। और कौन सी कैटेगरीज के लिए यहाँ पे रिजर्वेशन की सुविधा मिलेगी तो अपन तो वो बात करें तो एस सी और एस टी कैटेगरीज को यहाँ पे आ, सुविधा मिलने वाली है। आवेदन की बात करें तो देखिएगा 18 दस 2023 से इसके आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी और ग्यारह एक नवंबर तक इसमें फॉर्म भर पाएंगे। तो आपके पास समय है अभी भी फॉर्म भरने के लिए, उसके बारे में अपन आगे बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे देखिएगा एप्लीकेशन फीस आप लोगों को हंड्रेड रुपये देनी होगी, जबकि एस सी एस एस सी और एस टी कैटेगरी को बिल्कुल फ्री है, उन्हें किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं देना। तो ये सारी चीज़ें हैं और ये सारी चीज़ें देख के ही आप लोग अप्लाई कीजिएगा। आप फॉर्म भरने की बात करें तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे एप्लीकेशन ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीके से फॉर्म को सबमिट करवा सकते हैं और फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं तो अभी जाएं इसके ऑफिशियल साइट पे जाके अभी फॉर्म को सबमिट करवा सकते हैं। तो गाइज ये यहाँ पे देखिएगा, इसका लिंक आप लोगों को नी, नीचे दिया जाएगा और यहाँ से आप लोग अप्लाई भी कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो हमें पर्सनली कमेंट करें, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। यहाँ पे देखें जो नए रजिस्ट्रेशन हो चुका है या कर रहे हैं तो वो आप नई रजिस्ट्रेशन करवा करवा सकते हैं। पहले कभी आपने रजिस्ट्रेशन किया है तो अच्छी बात है, अगर नहीं किया तो अभी जाए पे इस पर सबमिट करवा सकते हैं। एक छोटी सी अपडेट है, वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you, जय।